अध्याय ग्यारा बिराट रूप अर्जुन ने कहा आपने जिन अत्यांत गुप्त आध्यात्मिक विश्यों का मुझे उप्तेश दिया है उसे सुनकर अब मेरा मोध दूर हो गया है हे कमलनेन मैंने आपसे पर्तिक जीप की उत्पती तथा ले के विश्य में बिस्तार से सुना है और आपकी अक्षे महिमा का अनुभाव किया है हे पुरुश्वतम हे परमेश्वर ये देवी आपको मैं अपने समक्ष आपके द्वारा वर्नित आपके वास्त्विक रूप में देख रहा हूँ किन्तु मैं ये देखने का इच्छुख हूँ कि आप इस दृश्य जगत में किस परकार प्रविश्ट हुए है मैं आपके उसी रूप का दर्शन करना चाहता हूँ हे प्रभु हे योगेश्वत येदि आप सोसते हैं कि मैं आपके विश्व रूप को देखने में समर्थ हो सकता हूँ तो कृप्या करके मुझे अपना असीम विश्व रूप दिखलाईए भगवान ने कहा हे अर्जुन हे पार्थ अब तुम मेरे एश्वरिय को सेकडों हजारों परकार के देवी तथा विवित रंगों वाले रूपों को देखो हे भारत लोग अब आदित्यों वस्वों रुद्रों अश्वनी कुमारों तथा अन्य देवताओं के विविन रूपों को यहां देखो तुम ऐसे अनेक आश्वरे में रूपों को देखो जिने पहले किसी ने ना तो कभी देखा है ना सुना है हे अरजुन तुम जो भी देखना चाहो उसे तत्षन मेरे इस शरीर में देखो तुम इस समय तथा भविश्य में जो भी देखना चाहते हो उसको इस विश्वरूप दिखाने वाले शरीर में देखो यहां एक ही स्थान पर चर अचर सब कुछ है किन्तु तुम मुझे अपनी इन आँखों से नहीं देख सकते अतो मैं तुम्हें दिव्य आँखें दे रहा हूँ अब मेरे योग ऐश्वरे को देखो संजे ने कहा ए राजा इस परकार कहकर महायोगेश और भगवान ने अर्जुन को अपना विश्वरूप दिखलाया अर्जुन ने इस विश्वरूप में असंखे मुख, असंखे नैत्र तथा असंखे आश्चर्य में द्रिशे देखे, यहां रूप अनेक देवी आभूशन से अलंकरित था तथा अनेक देवी हत्यार उठाए हुए था यह देवी मालाएं तथा वस्त्रधारन किये हुए था और उस पर अनेक दिव्य सुगंदियां लगी हुई थी सब कुछ आश्चरिय में तेज में असीम तथा सर्वत्र व्याप था यदि आकाश में हजारों सूर रूप में एक ही स्थान पर स्थित हजारों भागों में विविद ब्रह्मान के अनंद अईशों को देख सका तब मोगरस एवं आश्चरे चकित रोमांचित हुए अरजुन ने परनाम करने के लिए मस्तक जुगाया और वो हाथ जोड़कर भगवान से प्रातना करने लगा अरजुन ने कहा हे भगवान कृष्ण में आपके शरीर में सारे देवताओं तथा अन्य विविद जीवों को एकत्र देख रहा हूं में कमल पर आसीन ब्रह्मा शिवजी तथा समस्त रिशियों एवं दिव्य सर्पों को देख रहा हूं हे बिश्वेसर हे बिश्वे में आपके शरीर में अनेका अनेक हाथ, पेट, मुँ तथा आखें देख रहा हूं जो सर्वत्र फेले हैं और जिनका अंत नहीं है आप में ना अंत दिखता है ना मध्य और ना आदी आपके रूप को उसके चकाचों तेज के कारण देख पाना कठिन है क्यूंकि वो प्रकाश की भांती चारों और फेल रहा है तो भी में इस तेजो में रूप को सर्वत्र देख रहा हूं जो अनेक मुकुटों, गदाओं तथा चक्रों से विवूशित है आप परम आग्य ग्य वस्तु हैं आप इस ब्रमांड के परम आधार हैं आप अब्यब तथा पुरा आपकी असंके वुझाएं हैं और सूर्य तथा चंद्रमा आपकी आँखे हैं मैं आपके मुक से परजोलित अगनी निकलते और आपके तेज से इस संपून ब्रह्मांड को जलते हुए देख रहा हूं यद्यपी आप एक हैं किन्तु आप आकाश तथा सारे लोकों एवं उ आपके इस अधवुद तथा भयानक रूप को देकर सारे लोक भैवीत हैं देवों का सारा समू आपकी शरन ले रहा है और आप में परवेश कर रहा है इन में से कुछ अत्यन्त भैवीत होकर हाथ जोड़े आपकी प्रातना कर रहे हैं महर्शें तथा सिद्धों के समू कल् वेदिक स्त्रोतों का पाठ करते हुए आपकी स्तूती कर रहे हैं शिप के विविद रूप आदित्यगन, वसु, साध्य, विश्वदेव, दोनों अश्वनी कुमार, मरुदगन, पित्रगन, गंधर्व, यक्ष, असुर तथा सिद्ध देव सभी आपको आश्चर्य पूर अनक दांतों वाले बिराट रूप को देख कर देवतागंड सहित सभी लोक अत्यंत बिचलित हैं और उनी की तरे मैं भी हूँ, है सर्वव्यापी बिश्णू, नाना जियोतिर में रंगों से युक्त, आपको आकाश का स्पर्ष करते, मुख फेलाए तथा बड़ी- चमकती आँखे निकाले देख कर भय से मेरा मन बिचलित है, मैं ना तो धेर्यधारन कर पा रहा हूँ, ना मानसिक संतुलित ही हो पा रहा हूँ, है देवेश, है जगतनिवास, आप मुझ पर प्रसन हो, मैं इस परकार से आपके प्रले यगनी, सोरूप मुखों को तथा वि समस्त सहायक राजाओं सहित तथा भीश, द्रोन, कर्ण, एवं हमारे प्रमुख योधा भी आपके बिक्राल मुख में परविश कर रहे हैं, उन में से कुछ के शिरों को तो मैं आपके दांतों के बीच चुरनित हुआ देख रहा हूँ, जिस परकार नदियों की अनेक तरं में उसी परकार प्रविश्ट होते देख रहा हूँ, जिस परकार पतिंगे अपने बिनाश के लिए परजुलित अगनी में कूच जाते हैं, हे बिश्नु, मैं देखता हूँ कि आप अपने परजुलित मुखों से सभी दिशाओं के लोगों को निकले जा रहे हैं, आप सार करता हूँ, किरपा करके मुझ पर प्रसंद हो, आप आदी भगवान है, मैं आपको जानना चाता हूँ, क्यूंकि मैं नहीं जान पा रहा हूँ कि आपका परियोजन क्या है। भगवान ने कहा, समस्थ जक्तों को बिनिश्ट करने वाला काल मैं हूँ, और मैं यहां समस्थ लोगों का बिनाश करने के लिए आया हूँ, तुम्हारे सिवा दोनों पक्षों के सारे योधा मारे जाएंगे, अता उठो, लड़ने के लिए तैयार हो, और यश अरजित करो, अपने शत्रों को जीत कर, समस्त राज्य का भोग करो, यह सब मेरे द्वारा पहले ही मारे जा च लाचे तुम तो युद के केवल निमित मात्र हो सकते हो, द्रोन, भीश, जैदर्द, करन तथा अन्यमान योदा पहले ही मेरे द्वारा मारे जा चुके हैं, और तो तुम उनका वद करो, और तनिक भी बिचलित ना हो, तुम केवल युद करो, युद में तुम अपने शत् को परास्त करोगे, संजे ने द्रिदराष्ट से कहा, हे राजा, भगवान के मुक से इन वचनों को सुनकर कामते हुए अरजुन ने हाथ जोड कर उन्हें बारमबार नमस्कार किया, फिर उसने भैवीत होकर अवरुत स्वर में कृष्ण से इस परकार कहा, अरजुन ने कहा हे रिशिकेश, आपके नाम के शुरण से संसार हर्शित होता है, और सभी लोग आपके प्रती अनुरुक्त होते हैं, यद्यभी सिद्पुरुष आपको नमस्कार करते हैं, किन्तु असुरगन, भैवीत हैं और इदर उदर भाग रहे हैं, यह ठीक ही हुआ है, हे महात्मा, आप भ्रह्मा से भी बढ़कर हैं, आप आदे स्त्रिष्टा हैं, तो फिर वो आपको सादर नमस्कार क्यों ना करें, हे अनन्त, हे देवेश, हे जगत निवास, आप परम स्त्रोत, अक्षर, कारणों के कारण, तथा इस भोतिक जगत से परे हैं, आप आदे देव, सनातन प आप भोतिक गुनों से परे परम आश्चर हैं, हे अनन्त, रूप यह संपून दरिशे जगत आप से व्याप्त हैं, आप वायू हैं, तथा परम नियनता भी हैं, आप अगनी हैं, जल हैं, तथा चंद्रमा हैं, आप आदे जीव ब्रह्मा हैं और आप प्रव पितामा हैं, अतो आपको हजार बार नमस्कार है और पुनो पुनो नमस्कार है। आपको आगे, पीछे तथा चारों और से नमस्कार है। हे असीम शक्ती, आप अनन्त प्राकरम के स्वामी हैं, आप सर्वव्यापी हैं, अतो आप सब कुछ हैं। आपको अपना मित्र मानते हुए मैंने हट पूरवक आपको हे कृष्ण, हे यादव, हे सका जैसे संभोंधनों से पुकारा है क्यूंकि मैं आपकी महिमा को नहीं जानता था अतो मुर्कता वश या प्रेम वश जो कुछ भी किया है कृपा करके मुझे शमा कर दें यही नहीं मैंने कई बार आराम करते समय एक साथ लेटे हुए तथा साथ साथ खाते या बेठे हुए कभी अकेले तो कभी अनेक मित्रों के समक्ष आपका अनादर किया है, हे अच्यूत, मेरे इन समस्त अपरादों को शमा करें आप इस चर्थ था अचर संपूर्ण द्रिश्य जगत के जनक हैं, आप परम पुजिय महान आध्यात्मी गुरू हैं, ना तो कोई आपके तुल्य है, ना ही कोई आपके समान हो सकता है, हे अतुल शक्ति वाले प्रभू, भला तीनों लोकों में आप से बढ़ कर कोई कैसे ह आप परतेक जीव द्वारा पूजिनी भगवान हैं, अतौ में गिर कर सादर परणाम करता हूं और आपकी कृपा की याचना करता हूं, जिस परकार पिता अपने पुत्र की धिटाई सहन करता है, या मित्र अपने मित्र की गृष्टता सहन लेता है, या पिरिये अपनी प् बिराट रूप का दर्शन करके में पुलकित हो रहा हूं, किन्तु साथ ही मेरा मन भैवीत हो रहा है, अतो आप मुझ पर किर्पा करें और हे देवेश, हे जगत निवास, अपना पुरुशोतम भगवत सोरूप पुनो दिखाएं, हे बिराट रूप, हे सहतरूज भगवान मैं आपके मुकुटधारी चत्रूज रूप का वर्नन और दर्शन करना चाहता हूं, जिसमें आप अपने चारों हातों में शंक, चक्र, गदा तथा पद्म धारन किये हुए हैं, मैं उसी रूप को देखने की इच्छा रखता हूं, भगवान ने कहा, हे अर्जुन, मैंने प्रसन होकर अपनी अंतरंगा शक्ति के बल पर तुम्हें इस संसार में अपने इस परम विश्व रूप का दर्शन कराया है, इसके पूर्व अन्नी किसी ने इस असीम तथा तेजों में आदे रूप को कभी देखा ही नहीं, हे कुरुशरिष्ट, तुम से पूर्व मेरे इस बिश्व रूप को किसी ने नहीं देखा, क्यूंकि मैं ना तो वेदाधियन के द्वारा, ना यग्य, दान, पुन्य या कठिन तपस्या के द्वारा इस रूप में इस संसार में देखा जा सकता हूँ, तुम मेरे इस भयानक रूप को देखकर अत्यंत पिछलित एवं म मुवित हो गए हो, अब इसे समाप्त करता हूँ, है मेरे भक्त, तुम समस्त चिनताओं से पुनो मुक्त हो जाओ, तुम शांत चित से अब अपना इच्छित रूप देख सकते हो, संजे ने द्रिदराश से कहा, अर्जुन ने इस परकार कहने के बाद भगवान कृष्ण अपना असली चत्रभुज रूप परकट किया और अंत में दो भुजाओं वाला अपना रूप परदर्शित करके भैवीत अर्जुन को धेरिय भंदाया, जब अर्जुन ने कृष्ण को उनके आदी रूप में देखा तो कहा, है जनार्दन, आपके इस अतीव सुन्दर मा अनवी रूप को देख कर मैं अब स्थिर्चित हूँ और मैंने अपनी प्राकृत अवस्ता प्राप्त कर ली है, श्री भगवान ने कहा, है अर्जुन, तुम मेरे जिस रूप को इस समय देख रहे हो, उसे देख पाना अत्यंत दुश्कर है, यहां तक कि देवता भी इस अ कठिन तपस्या से, ना दान से, ना पूजा से ही जाना जा सकता है, कोई इन साधनों के दौरा मुझे मेरे रूप में नहीं देख सकता, है अर्जुन, केवल अनन्य भक्ती दौरा मुझे उस रूप में समझा जा सकता है, जिस रूप में मैं तुमारे समक्ष खड़ा हूँ और इसी प्रकार मेरा साक्षा दर्शन भी किया जा सकता है केवल इसी विधी से तुम मेरे ग्यान के रहस्य को पा सकते हो हे अरजुन जो व्यक्ति सकाम कर्मों तथा मनो धर्म के कलमश से मुक्त होकर मेरी शुद भक्ती में ततपर रहता है जो मेरे लिए ही करम करता है जो मुझे ही जीवन लक्षे समझता है और जो प्रतेक जीब से मैत्री भाव रखता है वो निश्चे ही मुझे पराप्त करता है कर दो